हेलो फ्रेंड्स, तो आपका मोस्ट वेलकम है आपके अपने इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म lets study India में। जैसा कि आप लोगों को अभी तक टेलर सीरीज और टेलर सीरीज पे बेस्ड कुछ एग्जाम्पल्स करा दिए गए हैं, तो आज हम उसके आगे प्रोसीड करेंगे मैक्लॉरिन सीरीज पे कि मैक्लॉरिन्स इन्फिनाइट सीरीज होता क्या है और मैक्लॉरिन इन्फिनाइट सीरीज और टेलर सीरीज में क्या डिफरेंस है, उन सभी चीज़ों पे आज हम चर्चाएं करेंगे। तो अभी तक जो बच्चे उन सभी वीडियो को न देखे हों, पहले उन वीडियोस को देख लें, उसके पश्चात ही मैक्लॉरिन सीरीज देखें, जिससे कि आप लोगों को बहुत ही अच्छा समझ में आने वाला है। चलिए शुरू करते हैं मैक्लॉरिन सीरीज की। तो जैसा टेलर सीरीज आने के पहले एक टेलर्स थ्योरम दिया गया और टेलर्स थ्योरम के रिजल्ट से जो इन्फिनाइट सीरीज बनी वो उसका नाम पड़ा था टेलर्स इन्फिनाइट सीरीज। तो वैसे मैक्लॉरिन ने भी एक सीरीज देने से पहले एक थ्योरम दिया, maclaurin's theorem जिसको कहा गया, और उस मैक्लॉरिन्स थ्योरम से जो सीरीज निकल के आई उस सीरीज का नाम पड़ा मैक्लॉरिन्स इन्फिनाइट सीरीज या मैक्लॉरिन सीरीज भी कहते हैं। तो maclaurin's theorem पहले होता क्या है और maclaurin's theorem कहता क्या है, उन सभी चीजों पे हम लोग चर्चाएं करते हैं। पहले maclaurin's theorem, maclaurin's theorem है क्या, इसका स्टेटमेंट और प्रूफ आज हम लोग देखने वाले हैं कि ये कहता क्या है और ये किस तरीके से इसको प्रूफ किया जाता है, उन सब चीजों पे आज हम चर्चा करेंगे और उसका टेलर सीरीज से रिलेशन देखेंगे कि टेलर्स और इसके में बेसिक डिफरेंस क्या है। क्या हम कर दें कि टेलर्स चेंज हो जाए मैक्लारेन में, या पहले कौन आया, टेलर्स आए कि मैक्लारेन आए, या टेलर्स से उत्पन्न होता है मैक्लारेन कि मैक्लारेन से टेलर उत्पन्न होता है। इन विभिन्न जो है डाउट्स का आज हम लोग कंक्लूजन निकालेंगे। तो चलिए देखते हैं maclaurin's theorem, इसका स्टेटमेंट क्या कहता है। तो देखिए maclaurin's theorem का स्टेटमेंट हम लिख रहे हैं पहले और उसके बाद उसको समझाएंगे कि क्या होता है। तो मैक्लारेन ने एक फंक्शन लिया f x, a function f x, a function a function f x, ये थोड़ा सा क्या है? अ फंक्शन एफ एक्स, देखिए स्टेटमेंट क्या कर रहे थे मैक्लारेन सीरीज का, अ फंक्शन एफ एक्स, ये मैक्लारेन सीरीज की बात कर रहे हैं भैया, Maclaurin's theorem. तो मैक्लारेन से पहले थियरम दिया एक, और उस थियरम से जो रिजल्ट आया एक सीरीज बनी, और उस इन्फिनाइट सीरीज का नाम पड़ा मैक्लारेन सीरीज। तो स्टेटमेंट क्या है कि a function f x, a function f x, कोई फंक्शन एफ एक्स है, a function f x be the function of, be the function of, be the function of variable x, या फंक्शन जो एफ एक्स है, आपको सीधे दिख रहा है कि फंक्शन किसका है, वेरिएबल एक्स का है, जो इस तरीके से है, सच that, इस प्रकार से है कि it can be expanded, it can be expanded, it can be expanded as ascending powers of, ascending powers of x। ये इस प्रकार से फंक्शन है जो कि x के असेंडिंग पावर्स के रूप में है, and, and it can be differentiate, it can be differentiate at, at any numbers of times, any numbers of times. तो कैसे सीरीज बन के आई इस स्टेटमेंट के बाद, fx is equal to f zero plus x upon factorial one, f dash zero plus x square by factorial two, f double dash zero plus x cube by factorial three, f triple dash zero plus dot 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 and so on. कहने का मतलब क्या है कि कोई फंक्शन एफ एक्स है, स्टेटमेंट क्या करा है कि कोई फंक्शन एफ एक्स है जो कि x के वेरिएबल पावर के रूप में है, मतलब x के x वेरिएबल है इस फंक्शन का, ये फंक्शन x में है और x ही यहाँ पे वेरिएबल है।
कुछ इस प्रकार से ये फंक्शन है कि it can be expanded as ascending powers of x। यह फंक्शन x के असेंडिंग पावर्स के रूप में लिखा गया है, x ही यहां पे वेरिएबल है और इस फंक्शन को जितनी बार चाहे तितनी बार डिफरेंशिएट किया जा सकता है, any numbers of times, infinite times है, जब तक मन करे तब तक एक इन्फिनाइट सीरीज बनेगी। तो फंक्शन कुछ इस तरीके से दिया उन्होंने, उन्होंने मैकलारेन ने कि f x is equal to f zero plus x upon factorial one, f dash zero plus x square by factorial two, f double dash zero plus x cube by factorial three, f triple dash zero plus dot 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 and so on. यही सीरीज बनी इस स्टेटमेंट से और इसी सीरीज को हमको प्रूफ करना है कि ये आता कैसे है। ठीक है, मैकलारेन ने कहा कि एफ एक्स कोई एक फंक्शन है जो एक्स के असेंडिंग पावर्स के रूप में है, एक्स ही उसका वेरिएबल है और एक्स ही उसके असेंडिंग पावर्स का कार्य कर रहा है, तो इस फंक्शन को जितनी बार चाहे तितनी बार डिफरेंशिएट किया जा सकता है और जो इनके रिजल्ट से सीरीज मिली एक इन्फिनाइट सीरीज मिली और वो इन्फिनाइट सीरीज मैकलारेन सीरीज कहलाई। तो चलिए शुरू करते हैं इसका प्रूफ। प्रूफ क्या है भैया कि हम लोग फंक्शन इस तरीके से मानते हैं जो x का रहे और असेंडिंग पावर्स के रूप में रहे और हम उसको जब चाहे तब तक हम लोग डिफरेंशिएट करें। तो हम लोग एक ऐसा फंक्शन लेते हैं, तो let us consider a function f x, या let us assume भी लिख सकते हो आप, let us consider a function f x, और वो एफ एक्स कुछ इस तरीके से हम ले रहे हैं जैसे पॉलिनॉमियल का एक्सप्रेशन लेते हो ना उस तरीके से ले रहे हैं। वहां पे देखते हो कि पॉलिनॉमियल वाले में क्या होता है, एक पावर x की बढ़ती जाती है और dot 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 and so on infinite तक छोड़ दिया जाता है। तो यहाँ पे क्या है, f x is equal to a zero plus a one x plus a two x square plus a three x cube plus dot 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 and so on, infinite time, भाई इन्फिनाइट सीरीज है। ठीक है, तो क्या ये फंक्शन इनकी क्राइटेरिया पे फिट बैठ रहा है? बिल्कुल बैठ रहा है। क्यों? फंक्शन x में है, बिल्कुल x में है। अब कहेंगे सर यहां तो a one a two a three, a one a two a three वहां पे as a coefficient as a constant कार्य करते हैं, तो उससे कोई दिक्कत नहीं है। तो फंक्शन हमारा x में है और x के असेंडिंग पावर्स के रूप में यहाँ पे एक भी नहीं है, माने जीरो वन टू थ्री, और इसको जब तक चाहे तब तक, यहाँ पे x का फंक्शन है तो इसका मतलब x के रिस्पेक्ट में ही उसका डिफरेंशिएशन होगा, जब चाहे तब तक करते रहो, तो इन्फिनाइट टाइम्स है, यहाँ पे इन्फिनाइट सीरीज है, तो जब तक मन करेगा तब तक करेंगे। अर्थात जो मैकलारेन ने फंक्शन की परिकल्पना की उस कंसेप्ट पे हम जो फंक्शन ले रहे हैं वो एकदम फिट बैठ रहा है। ठीक है, अब देखिए हमको प्राप्त करना है यहाँ पे कांस्टेंटों की value a zero, a one, a two, a three. अगर हम इसको फर्स्ट एक्सप्रेशन कर लो, ये हमारा फर्स्ट है, ठीक है, <coughs> एक्सपांशन फर्स्ट कर लो इसको। हमारा यहाँ जो कांस्टेंट है a zero, a one, a two, a three, अगर हम लोग किसी भी प्रकार से इन कांस्टेंटों की वैल्यू निकाल लेते हैं, इन कांस्टेंटों की वैल्यू निकाल लेते हैं और इस कांस्टेंटों की वैल्यू को निकालने के बाद इसी एक्सप्रेशन वन में रख देते हैं, तो क्या हमको इस तरीके का स्वरूप देखने को मिल जाएगा। तो क्या करते हैं, एक चीज देख रहे हो, पहले हमको दर्शन हो रहा है एफ जीरो का, अर्थात हम फंक्शन में पहले x की वैल्यू जीरो रख के देखते हैं कि हमारा कोई कांस्टेंट निकल के आता है कि नहीं। फिर एफ डैश जीरो माने एक बार डेरिवेटिव करने पे भी कोई कांस्टेंट x जीरो करेंगे तो निकल के आएगा, इसे डबल डेरिवेटिव करके x जीरो करेंगे तो भी कोई कांस्टेंट निकल के आएगा। तो इसी तरीके से हमारे सारे कांस्टेंटों की वैल्यू आ जाएगी और उन्हीं समस्त कांस्टेंटों की वैल्यू उठा के आप एक्सप्रेशन वन में, एक्सपांशन वन में रख देंगे तो आपका अपना मिल जाएगा फंक्शन जो मैक्लारेन सीरीज मिलने वाली है। तो पहले हम लोग को जरूरत पड़ने वाली है ए जीरो की, और ए जीरो हमको मिलेगा कैसे, जब x की वैल्यू जीरो करेंगे तब। तो put x is equal to zero in expansion one, expansion one में हम x की वैल्यू अगर जीरो रखते हैं तो हमारा कांस्टेंट ए जीरो निकल के आ जाएगा। तो x जीरो रखोगे तो ये समस्त चीजें तो x से डिपेंडेंट है, माने x पे आश्रित है, लेकिन यह x से इंडिपेंडेंट है जीरो, तो ये सब तो चीजें जीरो हो जाएंगी क्योंकि x जीरो ले रहे हो आप। और यहां पे क्या होगा, f zero, f zero is equal to a naught, और ये समस्त वैल्यू जीरो, तो ए नॉट की वैल्यू अपने पास आ गई एफ जीरो। ये पहला आ गया, हम इसको सेकंड मान लेते हैं, सेकंड एक्सप्रेशन। और अब हम निकालते हैं अपना एफ डैश एक्स, और तब उसमें एक्स को जीरो रखेंगे तो हमको कोई और कांस्टेंट निकलेगा। आप देखते हैं वो कौन सा कांस्टेंट है। अगर हम एफ डैश एक्स करते हैं इस एक्सपांशन वन का, तो एफ डैश एक्स करने पे क्या हो जाएगा भैया, ये कांस्टेंट है, कांस्टेंट जीरो, यहाँ पे एक्स है तो एक्स का एक्स के रिस्पेक्ट में वन, तो ए वन बचेगा, तो ए वन प्लस यहाँ पे क्या होगा, एक्स स्क्वायर है तो टू एक्स और ए टू, तो two a two x plus इसका करोगे तो क्या होगा, three a three x square plus dot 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 and so on. अब हमको फिर चाहिए क्या, एफ डैश जीरो, माने एक्स की वैल्यू जीरो रखेंगे तो हमारा कोई कांस्टेंट और निकल के आएगा। और आपको सीधे दिख रहा है कि वो कांस्टेंट कौन है, जिसमें एक्स का टर्म नहीं रहेगा वही वाला कांस्टेंट आपका वैल्यू देगा। और वो यहाँ पे है क्या, ए वन, क्योंकि इसमें एक्स है नहीं, एक्स जब जीरो रखोगे तो ये समस्त वैल्यू जीरो हो जाएंगी, ये समस्त टर्म जीरो हो जाएंगी। तो क्या रखते हैं फिर, put x is equal to zero, तो हम एफ डैश जीरो की वैल्यू देखते हैं क्या होता है, तो ये ए वन आएगा, a one is equal to क्या हो गया, f dash zero, a one की वैल्यू ये आ गई एफ डैश जीरो।
इसको थर्ड कर लेते हैं। उसी प्रकार से जितने हमारे कांस्टेंट है ए टू ए थ्री तक हम लोग लिखे हैं, तो ए थ्री तक हम लोग अपने कांस्टेंट की वैल्यू निकालते हैं। तो थोड़ा सा हम इसको ऊपर वाली चीजें इरेज कर लेते हैं स्टेटमेंट, ठीक है। ये आ गया ए थ्री। अब फिर क्या करेंगे, इस फंक्शन का एक बार पुनः डेरिवेटिव करके तब उसमें x is equal to zero रखेंगे। देखिए क्या होता है, f ठीक है, देखिए क्या है, हमने a3 निकाल a1 निकाल लिया, अब a2 निकालना, तो एक बार फंक्शन का पुनः डेरिवेटिव करेंगे, माने f डबल डैश x, माने फंक्शन का एक बार डेरिवेटिव यहाँ पे हुआ, उस पर पुनः एक बार डेरिवेटिव अप्लाई करेंगे, तो यहाँ क्या होगा, ये चीजें कांस्टेंट हो जाएगी, जीरो कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन, और यहाँ क्या होगा, x का वन हो जाएगा तो टू ए टू बचेगा, तो हो जाएगा क्या, टू ए टू प्लस यहाँ क्या हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स ए थ्री एक्स, और यहाँ पे ये टर्म समाप्त नहीं होगा, ये आगे डॉट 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 है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, प्लस डॉट डॉट डॉट, वो सारे समस्त जो टर्म आएंगे उस सभी में एक्स रहेगा ही रहेगा। अब हमको पुनः एक्स की वैल्यू जीरो रखना है तो फिर कांस्टेंट ए टू निकल के आ जाएगा, तो यहाँ से क्या होगा, two a two which implies a two की वैल्यू चाहिए तो क्या लिख सकते हैं इसको, f double dash zero by two, और टू को अगर हम लोग फैक्टोरियल टू लिख दें तो कोई दिक्कत, क्योंकि फैक्टोरियल टू की वैल्यू टू होती है, तो इसको लिख दो फैक्टोरियल टू, वैल्यू आ गई हमारी ए टू की। अब इसी प्रकार से हम इस पे एक बार पुनः डेरिवेटिव अप्लाई करेंगे, पुनः इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो हमको ए थ्री की वैल्यू निकल के आ जाएगी, वहां पे एक्स इक्वल टू जीरो रखेंगे तो एफ ट्रिपल डैश एक्स करेंगे तो क्या आ जाएगा, अब ये कांस्टेंट है तो ये तो जीरो हो जाएगा, लेकिन ये क्या हो जाएगा सिक्स ए थ्री और एक्स का वन, तो ये हो जाएगा six a three plus dot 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 and so on, term आगे भी रहेगा, टर्म आगे भी कंटिन्यू रहेगा। तो हमको अपनी चाहिए वैल्यू किसकी, एफ ट्रिपल डैश जीरो, जहां करने पे हम ए थ्री अपना प्राप्त कर लेंगे। तो put x equal to zero, ये सब आप लोग लिख लेना भैया। तो f triple dash zero equal to क्या हो जाएगा सिक्स ए थ्री, क्योंकि आगे के जो समस्त टर्म है उसमें एक्स जरूर रहेगा। तो यहाँ पे ए थ्री इक्वल टू क्या हो जाएगा, f triple dash zero by six, और सिक्स को अगर आप फैक्टोरियल थ्री लिख देंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि फैक्टोरियल थ्री की वैल्यू सिक्स होती है।
ठीक है, ये आ गया। अच्छा, अब हमको अपने A zero, A one, A two, A three जो कांस्टेंट है उनकी वैल्यू मिल गई, और इन्हीं यहां पे टू थ्री है, इसको फोर कर लो, इसको फाइव, तो ये रिलेशन हमको यहां से मिला है चार, A zero, A one, A two, A three का। तो पुटिंग दीज रिलेशन, हमने बताया था कि जो कांस्टेंटों की वैल्यू आएगी उसको उठा के हमको कहां करना है, एक्सपेंशन वन में रखना है, तब हमको मिल जाएगा एक्सपेंशन वन। ये है आपका, मैं बताया था ना एक्सपेंशन वन है, ठीक है। तो putting these relation in expansion one, तो देखिए क्या होगा, एक्सपेंशन वन में रखोगे तो आपको रिलेशन क्या मिलेगा, ये थोड़ा सा आप इसको इरेज कर लेते हैं यहां से, तो देखो क्या मिलेगा आपको, F x is equal to क्या होगा। अब देखिए ए जीरो की वैल्यू क्या आई है, एफ जीरो। आप लोग जहां पे ये वैल्यू रखिएगा लिख दीजिएगा कि putting these, putting the these value in expansion one या from this relation putting these values in expansion one, जिस तरीके से आपको लिखने का मन है वो लिख लीजिएगा। तो हम रखते हैं ए जीरो की वैल्यू क्या आई भैया, F zero plus A one की वैल्यू क्या आई है, एफ डैश जीरो, और एक्स पहले से ही है तो x f dash zero plus A two की वैल्यू क्या आई है, एक्स स्क्वायर, यहां पे एक्स स्क्वायर है फैक्टोरियल टू, तो x square by factorial two f double dash zero plus A three, यहां पे क्या होगा, A three x cube means factorial x cube, x cube by factorial three f triple dash zero plus dot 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 and so on. देखिए अब यहाँ पे इसको अगर हम सब फैक्टोरियल है तो इसको भी फैक्टोरियल वन लिख देंगे तो कोई दिक्कत की बात नहीं, क्योंकि फैक्टोरियल वन की वैल्यू वन नहीं होती है। तो देख रहे हो ये चीजें, इस चीज को हम लोग प्राप्त कर लिए, इसका स्वरूप मिल गया f zero x upon factorial one f dash zero plus x square by factorial two f double dash zero plus x cube by factorial three f triple dash zero plus dot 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 and so on. एक इन्फिनाइट सीरीज बन के आई, और यही इन्फिनाइट सीरीज का नाम क्या पड़ा, Maclaurin series, Maclaurin's, Maclaurin's infinite series या मैक्लारेन सीरीज कहते हैं इसको। यही है मैक्लॉरेंस इन्फिनाइट सीरीज। अब हम बात करते हैं कि मैक्लॉरेंस इन्फिनाइट सीरीज और टेलर सीरीज में कुछ डिफरेंस की, कि टेलर सीरीज और मैक्लारेन सीरीज क्या होता है। तो हमने टेलर्स पहले ही बता दिया है, जो बच्चे टेलर्स का वीडियो नहीं देखे पहले वो देख ले। एक तरफ हम लोग लिखते हैं मैक्लारेन सीरीज माने एम एस लिख लेते हैं शॉर्टकट में, और एक तरफ लिख लेते हैं टेलर सीरीज माने टी एस। यह टेलर सीरीज, यह मैक्लारेन सीरीज, दोनों का एक्सपांशन देखो।
इसका एक्सपांशन क्या होता है अभी पढ़े हैं, f x is equal to f zero plus x upon factorial one f dash zero plus x square by factorial two f double dash zero plus x cube by factorial three f triple dash zero plus dot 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 and so on. वैसे टेलर्स का लिखते हैं तो क्या होगा, टेलर्स पढ़े हैं f x plus h is equal to, या एफ ए प्लस एच भी लिखा जाता है, तो ए प्लस एच ही लिख लेते हैं तो कोई दिक्कत भी नहीं है तो भी। तो यह क्या होता था, अगर एच वेरिएबल पावर थी तो वहां पे h upon factorial one f dash a plus h square by factorial two f double dash a plus h cube by factorial three f triple dash a plus dot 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 and so on, ये होता है। अब देखिए टेलर सीरीज और मैक्लारेन सीरीज क्या होता है। देखिए जब भी कोई पूछा जाए कि टेलर सीरीज से उत्पन्न हुआ है मैक्लारेन की, मैक्लारेन से उत्पन्न हुआ है टेलर, तो पहले आप लोग को ध्यान तुरंत आना चाहिए कि टेलर सीरीज के द्वारा ही मैक्लारेन आया है। टेलर सीरीज एक प्रकार की मैक्लारेन सीरीज होती है, लेकिन मैक्लारेन सीरीज का उसमें विशिष्ट केस होता है। मैक्लारेन सीरीज में एक टेलर सीरीज का जो है विशिष्ट केस है मैक्लारेन। टेलर्स में वो केस क्या है, क्या कर दे कि टेलर्स का एक्सपांशन मैक्लारेन में चेंज हो जाए। तो एक चीज देखिए पहले आप यहां पे एक चीज देखते हो, जब भी हम टेलर सीरीज की बात करते हैं तो किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे हम लोग फंक्शन के एक्सपांशन की बात करते हैं। वो पर्टिकुलर पॉइंट जिसे यहाँ पे ए पे बात कर रहे हैं, एफ ए, माने किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे हम लोग फंक्शन का एक्सपांशन जब देखते हैं तो वो आता है आपका टेलर सीरीज के अंतर्गत। लेकिन अगर वही पर्टिकुलर पॉइंट जीरो हो जाए, अर्थात हम लोग फंक्शन का एक्सपांशन मतलब उसके जीरो पे जीरो पे डिफरेंशिएबिलिटी पे विचार करने लगे, यहां पे देख रहे हो जीरो पे विचार किया जा रहा है, f dash zero, f double dash zero, f triple dash zero, अर्थात वो पॉइंट आपका कोई पर्टिकुलर पॉइंट ना हो कि अब जीरो हो गया, अर्थात जीरो पे हम लोग उसके डिफरेंशिएबिलिटी की विचार कर रहे हैं। तो ये होता है मैक्लारेन सीरीज। टेलर सीरीज में किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे हम लोग ध्यान देते हैं फंक्शन का एक्सपांशन, तो वो पर्टिकुलर पॉइंट जब जीरो हो जाता है तो वो आता है आपका मैक्लारेन्स में, हम लोग उस पर बात करते हैं। पर्टिकुलर पॉइंट को जीरो पे जब डिफरेंशिएबिलिटी पे विचार किया जाए तो मैक्लारेन पे आता है। अच्छा, आप देख रहे हो कि दोनों चीजें सिमिलर हैं, ये कुछ चीजें इसके तरह सिमिलर हैं। यहाँ पे a प्लस एच नामक फंक्शन था लेकिन यहाँ पे x है, यहाँ पे x प्लस एच नामक फंक्शन था लेकिन वहां पे x है। तो हम क्या कर दें ऐसा कि हमारा ये फंक्शन इस तरीके से बिहेव करने लगे, अर्थात टेलर सीरीज मैक्लारेन में आ जाए।
तो एक चीज देख रहे हो कि ए यहाँ पे है तो वहां जीरो है, यहाँ ए डैश है यहाँ जीरो का है, यहाँ एफ डबल डैश है तो यहाँ डबल डैश जीरो है। अर्थात ए की तो वैल्यू हमको सीधे दिख रही है कि इसमें ए की वैल्यू अगर जीरो कर दें तो कुछ हो सकता है कि काम बने। तो मैं टेलर्स में क्या कर दें, अगर put a is equal to zero, a is equal to zero put कर दें, लेकिन यहां पे एक्स है और यहां पे एच है, अच्छा यहां पे एच है, यहां पे एक्स है तो यहां पे एच है, यहां पे एक्स स्क्वायर है तो यहां पे एच स्क्वायर है, यहां पे एक्स क्यूब है तो यहां पे एच क्यूब है। अर्थात एक चीज दिख रही है, जो काम यहां पे एक्स करता है वही काम यहां पे एच करता है। तो अगर हम एच की वैल्यू एक्स ले ले तो क्या ये बिहेव्स लाइक मैक्लारेन सीरीज करने लगेगा? देखते हैं। Put h is equal to x, a is equal to zero और h is equal to x जब करोगे तो यहां क्या होगा, जीरो प्लस एक्स माने f x is equal to f a क्या हो जाएगा, f zero plus x upon factorial one f dash zero plus x square by में factorial two f double dash zero plus x cube by factorial three f triple dash zero plus dot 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 and so on. तो ये क्या हुआ, यह ये इस तरीके का स्वरूप मिल रहा है, मैकलारेन है, ये मैकलारेन है ना। तो विशिष्ट केस क्यों हुआ, क्योंकि यहां पे ये कंडीशन अप्लाई हुई। When we put h is equal to x and a is equal to 0 in Taylor series, then this Taylor series is changed into a Maclaurin series. तो टेलर सीरीज के द्वारा ही उत्पन्न हुआ मैकलारेन। तो कोई पूछे कि टेलर आया कि मैकलारेन, तो पहले टेलर आया तब टेलर से मैकलारेन आया है। टेलर का ही एक विशिष्ट केस होता है मैकलारेन सीरीज। तो ये बेसिक डिफरेंसेस है। तो आज के वीडियो में हम लोग फिलहाल इतना ही बात करेंगे। नेक्स्ट वीडियो जो आएगी उस पर हम लोग बात करेंगे मैकलारेन सीरीज के कुछ बेहतरीन एग्जाम्पल्स की, कि मैकलारेन सीरीज पे किस तरीके के एग्जाम्पल्स आते हैं जो एग्जाम में आए हुए हैं या जिसके आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए। जो बच्चे अभी तक चैनल को सब्सक्राइब न किए हों वो सब्सक्राइब अवश्य कर लें और बेल नोटिफिकेशन का बटन जरूर क्लिक कर दें, जिससे कि हम लोग जो भी वीडियोस डालें वो सर्वप्रथम आपके पास पहुंच सके। और अपने मित्रों के साथ अधिक से अधिक शेयर करिए, क्योंकि यहाँ जो भी चीज़ें दी जा रही हैं वो एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है, एक भी रुपये चार्ज नहीं है। तो आप लोग अधिक से अधिक शेयर करके हम लोग का मनोबल बढ़ा सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। अधिक से अधिक प्रैक्टिस करते रहिए और अपने ज्ञान को बढ़ाते रहिए।